Assalamualaikum, welcome to StudentTube, आज की इस लेक्टर में हम बात करेंगे चेप्टर नुबर 5, Factorization, HCF and Square Roots, Exercise is 5.8, Question is Find the HCF of the following Polynomials by Factor Method. तो Question नुबर 2 में है, 111, A5, B3, C4, 148, A8, B6, and C2, तो यहां पर हमने क्या करना है, सबसे पहले इसके factor निकालने हैं, तो यहां पर 111, A5, B3, C4, is equal to, अब यहां पर जो 111 का factor निकलेगा, अगर हम उसे 3 को multiply कर दें, 37 से, और यहां पर A5, B3, C4, इसी तरह से रहने दें, और फिर इसके बाद 148, A8, B6, and C2, then इसे अगर हम multiply करें, 4 multiply by 37, तो आ जाएगा 148, और यहां पर आ गया A8, B6, and C2, तो HCF क्या होता है, HCF is जो कि दोनों में common होते हैं, ठीक है, तो अगर हम उपर देखें, तो उपर A5 हैं, और नीचे हैं A8, तो यहां पर A5 आएगा, और numbers में देखें, तो numbers 37, दोनों में हैं, तो यहां पर आ गया 37, 37, अब B जो है, उपर 3 हैं, नीचे 6 हैं, तो यहां पर B3 है, तो नीचे B6 हैं, तो B3 है ही, अब उपर C4 है, नीचे C2 है, तो यहां आ गया C2, आंसर, उमीद करती हूँ, कुश्चिन आपको अच्छे समझ आया होगा, मज़ीद कुश्चिन के लिए में चैनल को कर दें, सब्सक्राइब, साथ ही अपने क्लासमेट्स और फ्रेंट्स से, शेर भी जरूर करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, अल्ला हाफ और इस नेक्स, आप खिशंग बंज से, आपके लिए, आपके लिए, आफिक सैन्ल को कर दिएता हें विलत। और रेंट्स से, इस बंड़ कर देंग पे जमाने कंव इसामेंदी के लिए, मिलते हैं, नेक्स। और बंब। नेदोर की आपकी साथ हैं!